की सबसे बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं, जो कि पंजाब से आ रही है। अमृतपाल की गिरफ्तारी के लिए लगातार पुलिस सर्च ऑपरेशन को अंजाम दे रही है और अमृतसर में बताया जा रहा है कि बहुत बड़ा सर्च ऑपरेशन पुलिस चला रही है, जिसकी कुछ तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। अमृतपाल की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी होशियारपुर, जालंधर में पुलिस की छापेमारी हो रही है। अमृतसर के आसपास पुलिस को हाई अलर्ट पर रखा गया है और अकाल तख्त के पास सादी वर्दी में पुलिसकर्मी तैनात हैं ताकि अमृतपाल अब बच के ना भाग पाए। कई लोकेशंस पर अमृतपाल को ट्रेस किया गया है और उसने अपना एकदम से हुलिया बदला हुआ है।
कि पुलिस की लगातार ही यहाँ पे छापेमारी चल रही है। एडीजीपी गुरिंदर ढिल्लों यहाँ पर हैं, एसएसपी जलंधर रूरल यहाँ पर हैं, कुलदीप चहल यहाँ पर हैं और ये टिब्बा साहिब का वो गुरुद्वारा है जहाँ पर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है और इस समय आपको दिखाई भी दे रहा है कि यहाँ पर पुलिस ने पूरी तरह से जो नाकेबंदी की हुई है। सारे के सारे जो लोग हैं जहाँ पर डेरा डाल चुके हैं। जलंधर रूरल का गुरुद्वारा टिब्बा साहब है जहाँ पर, और यहाँ पर ही आपको दिखाई भी दे रहा है कि जलंधर रूरल के आसपास में पुलिस ने भारी तादाद में जहाँ पर नाकेबंदी की हुई है। वहीं पर होशियारपुर में भी पुलिस का जो सर्च अभियान है वो लगातार ही चल रहा है। कैमरामैन इंद्रजीत के साथ विशाल इंग्लिश News 24 जलंधर रूरल। इस समय हम जलंधर के एक गांव के जो डेरे में हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि भैंसों का जो तबेला है, यहाँ पे जो पुलिस ने पूरी तरह यहाँ पे सर्च कर ली है। ये क्या कहेंगे कि कितनी देर पहले पुलिस आई थी और सारा देख लिया पुलिस ने?
हाँ जी, हाँ जी।
क्या देखा यहाँ पे?
ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਲਿਆ।
सारा कुछ भी?
हाँ जी, हाँ जी।
तो यहाँ पे जो डेरा बना हुआ है, फिलहाल जो पुलिस के बड़े अधिकारी हैं, एडीजीपी लेवल के डीआईजी, आईजी, सारे के सारे पुलिस के जो अधिकारी हैं इसी डेरे में मौजूद हैं, क्योंकि जिस तरह से अमृतपाल का लगातार ही पुलिस पीछा कर रही है और उसी के चलते ही होशियारपुर के कई गांव में जो पुलिस है, पुलिस ने अपना सर्च अभियान चलाया हुआ है। और यही कारण है कि जहां पर जलंधर के कमिश्नर यहां पे मौजूद हैं, एडीजीपी लॉ एंड ऑर्डर यहां पर मौजूद हैं और काफ़ी तादाद में जो पुलिस की फोर्स है इसी डेरे में डिप्लॉय की गई है। फिलहाल अभी तक अमृतपाल की गिरफ्तारी या उसके हिरासत की खबर नहीं आई है, लेकिन पुलिस लगातार ही उसका पीछा करने में लगी हुई है। और जो सूत्र भी बता रहे हैं कि हो सकता है कि आने वाले एक या दो दिन में या कुछ ही घंटों में पुलिस अमृतपाल को अपनी हिरासत में ले सकती है, क्योंकि जिस तरह से पुलिस के सूत्र भी बता रहे हैं कि अमृतपाल का लगातार ही कल रात से जिस तरह से होशियारपुर में वो देखा गया और उसके बाद वहाँ से भागने में सफल हो गया, लेकिन जो पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में लेके पूछताछ शुरू की गई है और उसी पूछताछ के आधार पर आगे की जो पुलिस ने रणनीति बनाई हुई है और आगे की छापेमारी चल रही है। कैमरामैन इंद्रजीत के साथ विशाल इंग्लिश News 24 जलंधर रूरल।
विशाल एंग्रिश की रिपोर्ट आप देख रहे थे, अब वो खुद हमारे साथ लाइव मौजूद हैं, सीधे अपडेट लेते हैं। इतना बड़ा सर्च ऑपरेशन पुलिस चला रही है विशाल, और जिन जिन जगहों पर ये नाकेबंदी की गई है, सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है, पुलिस कंफर्म है इन्हीं इलाकों में अमृतपाल छिपा हुआ है।
देखिए, अभी तक जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि पुलिस के पास पुख्ता जानकारी लग चुकी है और यही कारण है कि पुलिस ने जहां पर होशियारपुर में लगातार छापेमारी की है, वहीं पर इस समय हम जलंधर रूरल के एक डेरे में हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि जो पुलिस के बड़े अधिकारी हैं, ADGP law and order Gurvinder Dhillon यहां पे मौजूद हैं, वहीं पर कुलदीप चहल जो जलंधर कमिश्नर हैं, इसी तरह एसएसपी रूरल जलंधर स्वर्णदीप यहाँ पे मौजूद हैं और जहाँ पर सारी की सारी जो है जांच पड़ताल की जा रही है, सामने सर्च अभियान चलाया जा रहा है, क्योंकि पुलिस के पास जो इंटेलिजेंस इनपुट्स हैं, जो काउंटर इंटेलिजेंस लगातार ही पुलिस के पास इनपुट्स भेज रहा है, उसी के आधार के ऊपर जो है सर्च अभियान भी चलाया जा रहा है। और आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से इस डेरे के आसपास जो पुलिस है, पुलिस को लगा दिया गया है और सामने ये पुलिस की गाड़ियां हैं और दूर खेतों तक आसपास का जो एरिया है, आसपास के एरिया को भी पूरी तरह से सील कर दिया गया है, क्योंकि जो अमृतपाल है, जिस तरह से होशियारपुर से जो सूत्र भी बता रहे हैं कि वो हो सकता है कि जलंधर रूरल की ओर भागा भी हो। और सामने जो पुलिस के बड़े अधिकारी, सामने आपको गुरविंदर ढिल्लों दिखाई दे रहे हैं, गुरिंदर ढिल्लों जो एडीजीपी लॉ एंड ऑर्डर हैं, फोन पर किसी के साथ बातचीत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ ही जो पुलिस की अलग अलग टीमें हैं, कमिश्नर जलंधर हैं, कुलदीप चहल यहाँ पे मौजूद हैं, उनकी पूरी की पूरी टीम यहाँ पे मौजूद है। और सामने आपको इस डेरे के अंदर सर्च अभियान चलाया जा रहा है, क्योंकि पुलिस के पास चाहे वो आईबी के थ्रू इनपुट मिल रहे हैं, चाहे रॉ के पास से मिल रहे हैं, और वहीं पर जो पुलिस का काउंटर इंटेलिजेंस विंग है वो लगातार अमृतपाल को ट्रैक करने में लगा हुआ है और सारी की सारी एजेंसियां जो ट्रैक करने में लगी हुई हैं। और यही कारण है कि इस समय इस डेरे को पूरी तरह से खंगाला जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं पुलिस को शक है कि जहां पर भी अमृतपाल हो सकता है और इसी के चलते ही जो डेरे की पूरी सर्च की जा रही है। पुलिस के पास पुख्ता जिस तरह की जानकारियां हैं और धीरे धीरे यहाँ पर पुलिस की नफरी बढ़नी भी शुरू हो गई है। सामने पुलिस की गाड़ियां आती हुई दिखाई दे रही हैं और पूरी तरह सील कर दिया गया है। सिविल ड्रेस में जो अधिकारी यहाँ पर तैनात किए गए हैं और वहीं पर जो डेरा है, डेरे के आसपास का जो इलाका है वो पूरी तरह सील होता हुआ दिखाई दे रहा है। पूरी की पूरी कमांड इस समय जो गुरिंदर ढिल्लों ने संभाली हुई है और वहीं पर कुलदीप चहल या दूसरे जो आला अधिकारी इस डेरे के अंदर मौजूद हैं और एक एक कमरे को बड़ी ही बारीकी के साथ खंगाला जा रहा है। ये भी देखा जा रहा है कि इस डेरे में किसी तरह से कोई बंकर तो नहीं बना हुआ जिसमें अमृतपाल उसमें छिपा बैठा हो और डेरे में जो लोग हैं उनसे पूछताछ की जा रही है और सारे का सारा सामने आपको दिखाई दे रहा है कि हर एक कमरे में और ये भी देखा जा रहा है कि इस डेरे में किसी भी तरह से कोई बंकर तो नहीं बना हुआ जिसमें अमृतपाल छिपा बैठा हो। जी।
तो ये सबसे पहले आप News 24 पर विशाल एंग्रिश के माध्यम से देख रहे हैं कि सर्च ऑपरेशन के दौरान वहां पर पुलिस किस तरह से एक्टिव है। फिलहाल ये जलंधर से लाइव हैं, होशियारपुर में भी छापेमारी की जा रही है। तमाम खेत, घर, जहां जहां पर पुलिस को शक है वहां पर पुलिस बल मौजूद है, अर्धसैनिक बल भी मौजूद है। पंजाब पुलिस हाई अलर्ट पर है। तो कितनी आ, अगर आपकी पुलिस से बात हुई हो ऑफिसर से आ, विशाल, तो उनको क्या लग रहा है, क्योंकि अब तक तो वो लगातार पुलिस को चकमा ही दे रहा है, अलग अलग रूप में सामने आ रहा है और ये शायद पुलिस के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है इस तरीके से उसको आइडेंटिफाई करना, पकड़ना। इस बार पुलिस कितनी आश्वस्त है?
देखिए, पुलिस के लिए एक बड़ी चुनौती बना हुआ है और यही कारण है कि पुलिस के अधिकारी अभी किसी भी तरह से कोई भी बात करने से करनी कतरा भी रहे हैं और यही कारण है कि हमें भी दूर तक ही रोक दिया गया था और दूर तक रोकने के बावजूद भी हम किसी तरह से इसमें इस डेरे में एंटर हुए हैं और सामने आपको दिखाई भी दे रहा है कि किस तरह से यहाँ पर जो सर्च अभियान है अंदर चलाया भी जा रहा है और सामने आपको पूर्ण रूप से दिखाई भी दे रहा है कि डेरे के अंदर किस तरह से बड़ी बारीकी के साथ ये सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। सामने भी दिखाना चाहूँगा कि ये सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले News 24 पर ही हम आपको दिखा रहे हैं कि ग्राउंड जीरो से इस समय अमृतपाल को पकड़ने के लिए पुलिस ने किस तरह से छापेमारी की हुई है और बड़ी ही बारीकी के साथ हर एक कमरे की तलाशी ली जा रही है, हर एक वा, वाहन की तलाशी ली जा रही है और वहीं पर हम
That will be on record. You are hampering the investigation. Let me tell you, you are hampering the investigation. You are hampering the investigation. Please don't, don't do that. आप जो कह रहे हैं वो इन्वेस्टिगेशन को तबाह कर रहा है। अब बता रहा हूं मैं आपको, you are hampering the investigation.
तो तो ये थे पुलिस अधिकारी।
Please stop that.
फिलहाल जलंधर रूरल के किसी अज्ञात स्थान के ऊपर जो छापेमारी है वो चल रही है और जहां पर आपको दिखाई भी दे रहा है कि किस तरह से जहां पर जो पुलिस ने सर्च ऑपरेशन चलाया हुआ है।
बिल्कुल विशाल, हम भी नहीं चाहेंगे कि हमारी वजह से पुलिस की इन्वेस्टिगेशन कहीं पर भी प्रभावित हो। तो जहां तक विशाल दिखा सकते हैं आपको दिखाया, लेकिन ये सच है, आ, कोई जगह है, मतलब जहां जहां पर पुलिस को शक है कि अमृतपाल हो सकता है, वहां पुलिस ने अपना डेरा डाला हुआ है। सुरक्षा व्यवस्था बेहद कड़ी है, लेकिन उससे पहले जो तस्वीर नई नई आई अमृतपाल की, जिसमें वो बिना पगड़ी के है, काला चश्मा पहना हुआ है, जैकेट पहना हुआ है, डेनिम जीन्स उसने शर्ट पहनी हुई है, जीन्स पहनी हुई है।